Hello friends, welcome in electrical Mantra. मैं हूं आपका दोस्त Govind शर्मा। बात करेंगे आज हम बस बार के ऊपर कि बस बार क्या होता है, आपका बस बार कितना करंट लेगा और बस बार क्यों लगाए जाते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बस बार होता क्या है। देखिए ये होता है अपना बस बार। देखो क्या होता है, जब भी हम आ, सप्लाई लेते हैं या फिर भी हमें क्या करना होता है, देखो हमें क्या करना होता है, एक ही एक ही एंड से एक ही एंड से बहुत सारी केबल आ रही हैं और वो केबल एक ही जगह पर जोड़नी है। तो हम क्या करेंगे, केबल टू केबल तो हम ज्वाइंट कर नहीं सकते। मान लेते हैं यहाँ पर केबल टू केबल हम ज्वाइंट नहीं कर सकते। उसके लिए हम क्या करते हैं, एक रोड यूज करते हैं, एक बार यूज करते हैं जो कि मेटल का बना होता है। और इस मेटल के जो बार है, ये जो मेटल का बार है, इसमें क्या करते हैं हम होल करते हैं। जैसे कि एक केबल यहां पर होल करके और लग करके थिम्बल वगैरह करके लगा दी गई, एक यहां पर लगा दी, एक यहां पर लगा दी, एक यहां पर लगा दी, ऐसे हम लगा सकते हैं। और यहां पर हमने होल करके मैन केबल लगा दी जिससे हमारी सप्लाई लेनी है। जैसे कि ये यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये हमने यहाँ पर केबल ना लगाकर अगर हम यहाँ पर केबल लगाते तो यहाँ पर ज्वाइंट हो जाते, और ज्वाइंट तो पता ही आपको कितना खतरनाक हो सकता था, इसलिए हमने ये यूज किया। ये बात तो आपकी क्लियर होगी, ठीक है। अब बात जो करेंगे, अब बात करेंगे कि देखो हमने ये जो बस बार है, ये बस बार तो हमने लगा लिया, लेकिन बस बार लगा तो लिया, उस बस बार पर हम एक लिमिटेड वे में क्या ले सकते हैं, एक लिमिटेड करंट ले सकते हैं कि वो कितना करंट कैरिंग करेगा केबल का। जैसे कि हम करंट निकालते हैं, ये करंट इतने केबल पे, ये करंट, ये वो आ, केबल लगाएंगे इतने करंट पर, ये केबल लगाएंगे 2.5 लगाएंगे या फोर की केबल लेंगे या फिर हम 16 की केबल लेंगे, 10 की केबल लेंगे, ये हम कैलकुलेशन करते हैं। वैसे ही हम कैलकुलेशन करते हैं बस बार से रिलेटेड कि बस बार हम कितने बाई कितने का लें ताकि हमारा जो है वो करंट है जो वो फुलफिल हो सके, ये उसको इस उस पर स्टैंड कर सके। देखो मान लेते हैं कोई भी जब हम करंट निकालते हैं ना, जब भी हम करंट निकालते हैं तो हम या तो बस बार या फिर केबल या कुछ भी हो तो उसका हम क्या निकालते हैं, सबसे पहले हम उसका निकालते हैं क्या, एरिया। सबसे पहले हम उसका क्या निकालते हैं, उसका हम निकालते हैं भाई जी एरिया निकालते हैं उसका। तो अब जो बस बार है वो बस बार अगर आप देखें, बस बार अगर आप देखें इसका हमें एरिया निकालना होगा तो ये बनता है एक, क्या बनता है, ये एक रेक्टेंगुलर शेप में बनता है। देखो इसका रेक्टेंगुलर शेप हम लेते हैं, यानी कि इसकी चौड़ाई और इसकी हम मोटाई लेते हैं, ये वाली देखो, एक तो ये वाली हम लेते हैं और ये वाली शेप हम इसकी लेते हैं। इसकी लेंथ पर डिपेंड नहीं करता, याद रखें कि लेंथ पर कोई भी एरिया, कोई भी क्या बोलते हैं उसको, ये एरिया हम जो निकालते हैं करंट के लिए, वो लेंथ हम नहीं लेंगे, इसकी विड्थ लेंगे और इसकी ब्रेथ लेंगे। ये हम लेंगे इसकी, इसकी ब्रीथ और ब्रेथ लेंगे हम इसकी। देखो ये वाली मोटाई कितनी होगी, मान लेते हैं ये है, एरिया निकाल रहे हैं हम, एरिया निकाल रहे हैं, तो ये वाली क्या होगी, ये मान लेते हैं ट्वेंटी है, ट्वेंटी एम एम है, और मल्टीप्लाई कर दें किसके साथ, ये वाली मोटाई जो है आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये वाली मोटाई कितनी होगी, ये मान लेते हैं टेन, तो ये आया टोटल टू हंड्रेड, टू हंड्रेड। और अगर ये एल्यूमिनियम का है, एल्यूमिनियम का ये है, तो टू हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय वन, ये हमारा 200 एम्पियर तक करंट यहाँ पर बैरी करेगा। लगभग एल्यूमिनियम के ही आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि जो कॉपर होता है वो बहुत सारा कॉस्टली होता है, इसलिए हम उसकी यूज नहीं करते। तो अब क्या हो गया, जो हमारा एल्यूमिनियम का बस बार होगा वो क्या करेगा, एक एम्पियर लेगा एक स्क्वायर एम एम में। तो हमने यहाँ पर मल्टीप्लाई करके एरिया निकाला और उसको वन से मल्टीप्लाई कर दिया, 200 एम्पियर हमारा आ गया। अब क्वेश्चन आएगा 200 एम्पियर के लिए कितने का बाई कितने का बस बार चाहिए, तो हम यूज कर सकते हैं बीस बाई बीस बाई दस का यूज कर सकते हैं, पच्चीस बाई आठ का यूज किया, पच्चीस अट्ठा दो सौ ये भी हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं, पच्चीस अट्ठा दो सौ ये वाला भी हम यूज कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, आ, इसमें कुछ सीखने को आपको मिला होगा। धन्यवाद।